Microsoft Word learning video continuation में आज आप लोगों के सामने Home Tab को ही कंटिन्यू करते हुए मैं आपके सामने रखता हूं alignment, indent, orientation, change case और साथ के साथ इन्हीं जैसे कई एलिमेंट्स आपके सामने रखता हूं। एक एक करके एग्जाम्पल के साथ आपको डिस्क्राइब करता हूं। इसको सीखना है हमें स्टेप बाय स्टेप और अपने लाइफ में वैल्यू पर डे कुछ ना कुछ नया जरूर ऐड करना है। तो हमने लास्ट वीडियो में कुछ एलिमेंट जैसे हो गया आपका paste, paste special, format painter और सुपरस्क्रिप्ट, सबस्क्रिप्ट, इन जैसे छोटे छोटे एलिमेंट को सीखा। आज के वीडियो में हम देखेंगे alignment, paragraph setting, line spacing, ये Change Case और इन्हीं जैसे कई एलिमेंट्स आज आप लोगों के सामने रखता हूं। स्टेप बाय स्टेप आपको सीखना है। मैं वीडियो जो लेके आऊंगा इन सीक्वेंस वीडियो लेके आऊंगा। जैसे Home Tab है तो पहले Home Tab फिनिश करेंगे, उसके बाद दूसरे टैब पे मूव करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिख देता हूं और उसके लिए ज्यादा मेहनत नहीं करता हूं। यहाँ पे पास कर देना आप इक्वल टू रैंड, ठीक है, एंटर प्रेस, अपने आप आ गया टेक्स्ट। तो इस तरीके से ज्यादा मेहनत करने के बजाय आपने रैंड फंक्शन यूज कर दिया। यहाँ पे भी रैंड फंक्शन चलता है और इस तरीके से टेक्स्ट डिस्प्ले हो गया। अब इसके बेस पे आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मैंने क्या करना है, यहां पे सेलेक्ट कर लेता हूं मैं, कंट्रोल ए कंट्रोल बी से बोल्ड, कंट्रोल आई से इटैलिक, कंट्रोल you से अंडरलाइन, ठीक है। और ये आपको पता है ये टोगल क्यों होता है, एक बार अप्लाई होगा एक बार हट जाएगा। अब साथ के साथ इसको सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करने के बाद मुझे याद आया ये जो टेक्स्ट लिख के आया है ये मुझे कैपिटल लेटर में चाहिए, ना कि स्मॉल लेटर में चाहिए। तो ऐसे सिचुएशन में आपको यूज करना होगा Change Case. यहां पे देखिए Change Case ऑप्शन होता है, यहीं से ही आप सेंटेंस केस में, लोअर केस में, अपर केस में या हर एक वर्ड का पहला लेटर कैपिटल करना है वो भी कर सकते हैं, टोगल केस कर सकते हैं। तो यहां पे मैं लोअर केस पास किया, लोअर हो गया और साथ के साथ अपर केस, तो ये रहा सारे अपर, ठीक है। इस तरीके से आप यूज करेंगे Change Case. इसके बाद अब मैं क्या करता हूं, इस डेटा को सेलेक्ट कर लेता हूं, इसका फॉर्मेटिंग थोड़ा सा कर देता हूं, मतलब बोल्ड कर दिया, इटैलिक थोड़ा सा कर दिया, इसका फॉन्ट का साइज बढ़ा दिया, फॉन्ट का स्टाइल चेंज कर दिया, है ना। इतना काम कर लेने के बाद अब अगर मैं क्लिक कर देता हूं क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग, तो ये ओरिजिनल स्टेट में बिल्कुल वापस चला जाएगा फिर से, जिस ओरिजिनल स्टेट में आपका डेटा था, ठीक है। मतलब जो भी फॉर्मेटिंग आपने अप्लाई कर रखा होगा उसको रिमूव कर देगा, ओरिजिनल डेटा जो ओरिजिनल टेक्स्ट था आपका वैसे स्टेट में लेकर चला जाएगा। उसके बाद अब बात करता हूं अलाइनमेंट की। यहां पे ms word में अलाइनमेंट होते हैं टोटल चार, लेफ्ट, सेंटर, राइट और चौथा होता है जस्टिफाई। चारों का यूज कैसे करेंगे वो देखिए, मान के चलते हैं मुझे रिज्यूमे बनाना है। चलिए इस डेटा को नीचे कर दे रहा हूं और आपने यहां पे लिखा रिज्यूमे। ये एक्चुअल में कहां होना चाहिए, ये होना चाहिए सेंटर में, तो यहां से लेंगे अलाइनमेंट सेंटर। ये हो गया आपका सेंटर अलाइनमेंट। उसके बाद एंटर प्रेस किया, उसके बाद फिर लिखना कहां से स्टार्ट करूं, तो स्टार्ट से, तो फिर से आप क्या ले लीजिए लेफ्ट, यहां पे लिखूंगा मैं नेम। उसके बाद अगर मुझे राइट अलाइनमेंट चाहिए तो इसी पे कर्सर रखा और यहां पे राइट अलाइनमेंट देखिए कहां पे लेके गए, राइट, ठीक है। और साथ के साथ फिर ये जस्टिफाई का रोल क्या होता है वो देखिए, मान के चलते मेरे पास इस टाइप का डेटा है और यहां से मैंने यूज किया जस्टिफाई, देखिए कुछ फर्क आया, फिर से दिखाता हूं। डेटा आपका ओरिजिनल स्टेट में ऐसे था, देख लीजिए, है ना। और आपने सिलेक्शन करने के बाद मैं और डेटा सेलेक्ट कर लेता हूं, आपको साफ दिखेगा। सेलेक्ट कर लिया और अब आप क्लिक करना है, या तो जस्टिफाई पे क्लिक करना है या शॉर्टकट होता है कंट्रोल प्लस जे। जस्टिफाई का यूज क्या होता है, it is use to distribute your text evenly between the margins. देखो कॉमन कर देगा एक जैसा चारों तरफ से बराबर। बुलेट्स की बात यहां पे अगर मान के चलते हैं बुलेट्स ले लिया आपने, ये रहा बुलेट्स। आपको कुछ भी इस तरीके से आपको लिखना हो तो आप बुलेट्स ले सकते हैं। उसी बुलेट के बाद आपके पास ऑप्शन होता है नंबरिंग। यहां से अगर आपको नंबर जैसी कोई चीजें चाहिए हो तो आप नंबरिंग यूज कर सकते हैं। ये तो हो गया बुलेट्स, नंबरिंग। नंबर में भी एक और नंबर का पैटर्न होता है, बुक्स वगैरह में देखते होंगे, वन का ए, दो का बी, तीन का सी, उस तरीके से कुछ करना हो तो आप यहां से ले सकते हैं। बुलेट्स एंड नंबरिंग के बाद इस डेटा को सेलेक्ट कर रहा हूं और ये यूज होता है, देख लीजिए यहां पे लाइन स्पेसिंग की बात कर रहा हूं। लाइन स्पेसिंग में मान के चलते मैंने टू पास कर दिया, देख लीजिए, है ना। ये लाइन के बीच में कितना स्पेस, पैराग्राफ के बीच में कितना स्पेस रखना है, उसके लिए आप line and paragraph spacing use करेंगे। उसके अलावा अगर आपको कोई भी स्पेस नहीं रखना है या सिंगल स्पेस रखना है तो आप यहां से वन ले सकते हैं या यहां से ले सकते हैं रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ। अगर पैराग्राफ के बाद में कोई स्पेस होता है तो उसको भी रिमूव कर देगा। तो ये आप यूज क्या करना लाइन स्पेसिंग के लिए, यहां से भी कर सकते हैं या लाइन स्पेसिंग ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है, इस पे चले जाइए और बात बराबर ही है। यहां से भी आप अलाइनमेंट जस्टिफाई कर सकते हो, लेफ्ट सेंटर राइट कर सकते हो। उसके बाद ये रहा स्पेस बिफोर आफ्टर कितना रखना है, लाइन स्पेसिंग सिंगल रखना है या किसी पर्टिकुलर पॉइंट से स्टार्ट करना है, वो यहां से स्पेसिंग दे सकते हैं। इंडेंटेशन की बात यहां से भी हो सकती है, इंडेंट अभी बता भी दे रहा हूं मैं, इंडेंट आप यहां से भी सेट कर सकते हो। और साथ के साथ अब बात इंडेंट की, इंडेंट आप यहां से भी सेट करोगे। इंडेंट ms word में अगर इंडेंट की बात करो तो यहां पे कहने के लिए इंडेंट दो होते हैं, इंक्रीज इंडेंट और डिक्रीज इंडेंट। बट ये इंडेंट होता क्या है और कितने टाइप के होते हैं, वो होते हैं टोटल तीन। पहला होता है फर्स्ट लाइन इंडेंट, फिर होता है लेफ्ट इंडेंट और तीसरा होता है राइट इंडेंट। कैसे यूज करेंगे वो देखिए। मान के चलते हैं मुझे यहां से कुछ लिखना स्टार्ट करना है, तो आपके सामने ये रूलर है और अगर अभी आपको ये रूलर नहीं दिख रहा हो तो ये रूलर कहां से आएगा, ये व्यू टैब में यहां पे होता है ऑप्शन रूलर, यहां से आप अनचेक या चेक कर सकते हैं। तो रूलर आ गया हमारे पास। अब रूलर में यहां पे देखिए ये जो ऊपर वाला आपको दिख रहा है, this is called first line indent, ये आपका हो गया फर्स्ट लाइन इंडेंट। मान के चलते मैं पहला लाइन यहां से शुरू करना चाहता हूं, ठीक है। उसके बाद ये देखिए ये है राइट इंडेंट, ये वाला, ये राइट इंडेंट मैं यहां रखना चाहता हूं, ठीक। तो क्या होगा, मैं कुछ भी लिखूंगा तो पहला लाइन यहां से स्टार्ट होगा, देखते जाइए, और लास्ट लाइन यहां पे है ना, राइट इंडेंट यहां है, इंडेंट यहीं से नीचे आ जाएगा। ये देखिए जैसे यहाँ आएगा उसका जो नीचे जाएगा तो फिर यहां नहीं आएगा, वो यहां चला जाएगा। ये है लेफ्ट इंडेंट। देखिए इसी तरीके से तो पैराग्राफ लिखते हैं, देखिए तो ये देखिए, तो इस तरीके से आप फर्स्ट लाइन इंडेंट यहां से आपने स्टार्ट किया, राइट इंडेंट ये रहा और लेफ्ट इंडेंट आपका ये रहा। तो इंडेंट कितने हो गए, तीन हो गए ना, first line indent, right indent और लेफ्ट इंडेंट। ये तो हो गया इंडेंट का पहला बेनिफिट। अब मैं दूसरे बेनिफिट की बात कर रहा हूं। मैंने यहां पे लिख दिया रिज्यूमे। लिखने के बाद अब अगर मैं यहां पे सेंटर पे क्लिक करता हूं तो सीधे इसने अलाइनमेंट सेंटर कर दिया ना। मैं ऐसा नहीं चाहता हूं, मैं इसकी प्लेसिंग अपने हिसाब से चाहता हूं, मतलब मैं जहां चाहूं वहां, न कि ये जहां चाहे वहां। आपने सेंटर कर दिया तो सीधे सेंटर पे लेके चला जाएगा, आपने राइट कर दिया तो सीधे राइट में चला जाएगा लेके। आपको ऐसा नहीं करना है, आप अपने मन से चाहते हो तो यहां से आप इंक्रीज इंडेंट या डिक्रीज इंडेंट यूज करें। देख लीजिए ये क्या हो रहा है, ये आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर रहे हो। आपको जहां पे इसकी प्लेसिंग रखना है वो आप इंडेंट, इंक्रीज या डिक्रीज करके यूज कर सकते हैं। अब मान के चलते हैं मैंने यहां पे कुछ नंबर्स लिख दिए और इस नंबर को मुझे सॉर्ट करना है। तो सॉर्ट कितने टाइप के, दो टाइप के, या तो असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको जरूरत पड़ सकती है। तो अगर आपको डेटा को सॉर्ट करना हो या तो नंबर या तो टेक्स्ट, तो क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लिया है ना, और यहीं पे ऑप्शन होता है सॉर्ट। ये देखिए इसको बोलते हैं सॉर्ट टेक्स्ट। यहां से आप असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में से आप सॉर्ट कर सकते हो। मैंने क्लिक कर दिया असेंडिंग और ओके बटन पे प्रेस, ये रहा आपका डेटा असेंडिंग ऑर्डर में। उसी तरीके से अगर आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना हो, ये रहा आपका डिसेंडिंग ऑर्डर में। साथ के साथ याद रहे इस डेटा मेरे पास कोई भी हेडर नहीं है, इसलिए आप ये वाला चेक कर देंगे नो हेडर रो। ठीक है, अगर आपके पास हेडर रो होता तो आप हेडर रो पे ऑप्शन पे क्लिक कर देते। इस तरीके से अगर मेरे पास टेक्स्ट हो और इसको भी सॉर्ट करना हो तो जब नंबर सॉर्ट हो सकता है तो टेक्स्ट क्यों नहीं हो सकता। सेलेक्ट किया, यहां पे गए और यहां से ले लिया आपने असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट, ये एप्पल सबसे पहले। सॉर्टिंग कर लेने के बाद अब मैं एक छोटा सा काम करना चाहता हूं, मैं एक रिज्यूमे बनाना चाहता हूं अपना। ठीक, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, ये आपको काम भी दे रहा हूं, रिज्यूमे लिखा और ये होना कहां चाहिए, ये होना चाहिए सेंटर में। ले लिया आपने। इस तरीके से खुद से टेक्स्ट लिखने से बढ़िया रहेगा हमारे लिए, ये ना लिखें और हम लोग ले लें ये, ये देख रहे हैं स्टाइल्स, इसमें हेडिंग वन, हेडिंग टू, टाइटल, जो आपकी मर्जी। मैंने ले लिया हेडिंग वन, ठीक। और अब लिखना जरा रिज्यूमे, अब बढ़िया लग रहा है देखने में तो। और इसको बोल्ड करने के साथ साथ ही कहां पे ले लिया, सेंटर में ले लिया। इसके बाद इसको सेलेक्ट कर लिया और इसके ऊपर शेडिंग लगा दूं तो बहुत बढ़िया लगेगा देखने में। यहां पे जाइए और ये लगा दीजिए शेडिंग इस तरीके से, ठीक है। इसको ब्लू कलर करते हैं, ये बढ़िया लगेगा। और ब्लू पे रहेगा हमारा ये टेक्स्ट व्हाइट।
अब बढ़िया लग रहा है, ठीक है। नीचे आ जाइए। अब आपको एंटर प्रेस करेंगे तो ये इसी को बढ़ाता जाएगा, एंटर नहीं प्रेस करना है यहाँ पे, आप बाहर में जाके क्लिक कर दीजिए, डबल क्लिक कर दिया। अब आप उससे बाहर आ गए। अब आपको यहाँ पे लिखना है नेम, नेम लिखा और नेम लिखने के बाद नाम यहाँ तो नहीं चाहिए ना, नाम मुझे यहाँ लिखना है। तो मैं क्या प्रेस करूंगा, या तो स्पेस बार से आप लोग ऐसे ऐसे जाएंगे, अच्छा लग रहा है क्या ना, या दूसरा तरीका है इससे स्पेस बार से बढ़िया आप टैब बटन प्रेस किया कीजिए। देखिए टैब टैब टैब, इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐसे ले लिया कॉलम और फिर से टैब प्रेस किया, एक और टैब, और यहाँ पे मान के चलते हैं अमित कुमार, एंटर प्रेस, फिर यहाँ पे लिखेंगे फादर्स नेम लिख दिया, फिर से टैब प्रेस किया ऐसे ऐसे ऐसे, फिर यहाँ पे फिर से ऐसे ऐसे, और मान के चलते हैं अमन कुमार, इनके पापा। लेकिन आपको अभी भी मजा आ रहा है नहीं आ रहा है, मतलब जो टैब प्रेस कर रहे हो घूम फिर के तो बात बराबर ही है, स्पेस में 20-30 बार प्रेस करना पड़ता था, टैब में 3-4 बार प्रेस करना पड़ रहा है, बात तो वैसे ही है, है ना, मतलब वो फीलिंग नहीं है। तो इसको क्या करते हैं, एक मिनट इसको मैं हटा रहा हूं। यहां पे आप लिख दो नेम, लिख देने के बाद रेदर देन प्रेस टैब ऐसे ना, ऐसा नहीं करना, कर्सर यहां रखना और ये जो रूलर आपको दिख रहा है उस रूलर पे आपको जहां पे भी टैब चाहिए वहां पे आप सिर्फ जाके यहां पे क्लिक कर दो। जैसे मान के चलते मुझे यहां पे चाहिए, क्लिक कर दिया, हो गया, टैब लग गया। और एक और टैब चाहिए मान के चलते मुझे यहां, तो एक 4 पे क्लिक हो गया, आपने यहां पे टैब लगा दिया। अब आप नेम के बाद टैब प्रेस करके देखना सीधे वहीं जाएगा। अब आप खुद देखो तो कौन सा बढ़िया अप्रोच था जो अभी कर रहा था मैं टैब प्रेस कर करके, या एक बार सेटिंग कर दिया आपने टैब। इस तरीके से टैब लिखा, आप लिख दीजिए यहाँ पे Amit Kumar, enter, father's name, ऐसे टैब, फिर Aman Kumar, date of birth, देखिए तो जरा कितना बढ़िया सेटिंग हो चुका है अब आपका, ये देखिए, ठीक है, बना लेंगे आराम से सीवी अब आप लोग। तो इस तरीके से आप लोगों को एक असाइनमेंट दे रहा हूं जिसमें आप बॉर्डर्स यूज करोगे, टेबल्स यूज करोगे और एक प्रॉपर सा अपना सीवी बनाओगे। अगर यहां पे इस बॉर्डर से काम आपका नहीं चले, यहां से इस बॉर्डर से अगर आपका काम नहीं चलता है, ठीक है, तो आप लोग क्या करें, इंसर्ट में जाके अभी नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगा, यहां से टेबल भी यूज कर सकते हो, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं। इस तरीके से टेबल भी यूज करोगे तो वो और अच्छा देखने में लगेगा, ठीक है। ये टेबल को भी डिटेल में डिस्क्राइब करूंगा, टेबल की डिजाइनिंग सिखाऊंगा। तब तक के लिए ये मैं अभी होम टैब की बातें की है आप लोगों से। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग ms word लर्निंग भी स्टार्ट कर दिया है, ये आपको बहुत यूजफुल रहेगा letter typing, letter drafting, book writing और बहुत सारे इसी से रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड काम करने में। तो स्टेप बाय स्टेप पेशेंस के साथ सीखते रहिए और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। इसी उम्मीद के साथ आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में इसी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के फीचर फाइंड एंड रिप्लेस के एडवांटेज के साथ। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you दिल से।